स्वागत है आप सभी का सरकारी के एक और न्यू वीडियो में तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे देली प्लिस कॉंस्टेवल एक्जामनेशन 2023 के बारे में जो की 14 नॉम्मर से आपका सीडियो ले 14 नॉमर से आपका एक्जामनेशन शुरू है तो इसी अल्रेड़ी एस SSE का एक्जाम दियोगे उनको पता होता है कि आखिर अध्मिट कर्ट कब जारी होता है लेकिन जो बच्चे नुए उनको नहीं पता रहा तो मैं उन्हीं के लिए ये वीडियो बनाया हूँ ठीक है तो दीखिए दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता अपने फिरफ्ल क रहा है अगर झेदा उसके बाद कुछ भी नहीं सकतें टाट आपको वेट्गा लेकन जिनका एक्षेप्ट होता है उसमें डेटैelt कुछत नहीं होता है यूँगे देखे, जो Delhi Police Constable का examination ये फ्रेंस वो एक दिन नहीं होता है, यह लगबा कुछ दिनों तक चलता है, तो इसी भीश मतलब यह आपका examination जो है, आपका चौदरा मर से सुरू है, तो इसके कुछ दिन पहले पहले आपका application status जारी होता है, और इसके बाद जो है आपका admit card आता है, application status में आपका exam date लिखा हुआ रहता है, इसके साथ examination center का जो city है, यानि कौन से city में आपका पढ़ा है, exam center का नाम नहीं रहता है, लेकिन exam city पता चलता है उसमें, कि आपका exam जो किस city में है, ताकि जिनका भी मतलब किसी other state या फिर मतलब दूर जगह पर दे दिया center, तो वो अपना ticket बगड़ा कर ले, इसलिए application status को जारी किया जाता है, ये application status कब जारी होता है, तो ये application status, exam date के लगबग 20 से 25 दिन पहले जो है, आउट होना सुरू हो जाता है, कितना दिन पहले, 20 से 25 दिन पहले, अब 20 से 25 दिन पहले आउट होना सुरू हो जाता है, क्योंकि इस से पज़े दिन पहले आपका आउट होना सुरू हो जाएगा और एक-एक करके जोए सभी डिजिएंस का आना सुरू हो जाएगा था है तो application status की बात करें तो application status में माननके चलता हूं कि 20 दिन पहले आपका आता है तो यह आपका पचीस अक्टूबर तक जोए आपका date बना है क 25 अक्टूबर से आप लोग अपना application status को check out कर सकते हैं सबसे पहले आपका KKR region का आता है उसके बाद आपका southern region का आता है उसके बाद मतलब बाकी regions का चला आता है ठीक है और last में सबसे last में आपका central region का आता है Central region में UP और बिहार की candidates होते है तो उनका जो सबसे last में देखने को मिलता है तो ये मतलब मैंने आपको बता दिया कि सबसे पहले आपका application status आएगा जो कि आपका exam के ठीक 20 दिन पहले आएगा जो कि आपका 14 नॉमबर को है exam है तो इसके ठीक आपका 20 दिन पहले यानि कि आपका 25 तारीक तक आपको देखने को मिल जाएगा और बात करें कि आपका final admit card को तक आएगा तो final admit card जो आपका application status में जो आपका exam date रहेगा ठीक उसके 4 दिन के पहले आपको mail पर भी मिल जाएगा या फिर आप इसके website पर जाकर के भी आपना admit card को download कर सकते हैं ठीक है जैसे मान कि चली का आपने application status को check out किया और आपका exam जो 14 नॉमबर को है तो 14 नॉमबर के ठीक 5 दिन पहले या 4 दिन पहले आपको email id पर भी भेज़ देंगे अगर email पर नहीं आता है तो आपको जो है खुद जाकर के website पर जाकर के आपको download करना होगा ठीक है तो मैंने आपको बता दिया इस तरीके से आपका admit card देखने को मिलने वाला है जो कि आपका application status आउट होगा पहले है मिलते आप से नेक्स्ट डूडियो में तब तके लिए goodbye